विद्यार्थियों, आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम रिकार्डो के लगान लगान सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। रिकार्डो से पूर्व भी लगान संबंधी विचारों का उल्लेख हमें मिलता है, परंतु लगान के संबंध में जो मौलिक व्याख्या रिकार्डो ने की है वो सर्वश्रेष्ठ है। इस संदर्भ में ग्रे ने कहा है कि यह सच है कि लगान के सिद्धांत के बारे में अन्य विचारकों ने भी चर्चा की है, किंतु रिकार्डो ने इस पर इतनी पूर्णता एवं स्पष्टता से प्रकाश डाला था कि उसे उसके ही नाम से संबोधित किया जाने लगा था। रिकार्डो का लगान सिद्धांत जो है वो सर्वप्रथम उसकी पुस्तक Essay on the influence of a low price of corn on profit of stock में प्रकाशित हुआ था। इसके बाद वह उसकी पुस्तक principle of political economy and taxation में विस्तृत रूप से प्रकाशित हुआ है। जैसा कि रिकार्डो का लगान सिद्धांत है, तो रिकार्डो के लगान सिद्धांत में रिकार्डो का ये मानना कि लगान क्यों दिया जाता है, है ना, इसके संबंध में अलग-अलग मत रहे हैं। प्रकृतिवादियों एवं एडम, एडम स्मिथ के अनुसार लगान प्रकृति की कृपा का परिणाम है, है ना, और माल्थस ने माना था कि जनसंख्या बढ़ने तथा कृषि में उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होने के कारण लगान उत्पन्न होता है। रिकार्डो ने इन सब विचारों का अध्ययन किया था और कहा कि लगान इसलिए उत्पन्न नहीं होता है कि प्रकृति दयावान है। उसने कहा कि लगान इसलिए पैदा होता है क्योंकि प्रकृति जो है वह कंजूस है, कृपण है, यानी प्रकृति की कृपणता के कारण ही लगान पैदा होता है। रिकार्डो के अनुसार उपजाऊ भूमि की कमी के कारण ही लगान का उदय हुआ है और सभी भूमियाँ समान उपजाऊ नहीं होती है। यदि सभी भूमियाँ एक समान उपजाऊ होती तो लगान उत्पन्न नहीं होता। तो इस प्रकार से प्रकृति की कृपणता के कारण ही उपजाऊ भूमियों की संख्या कम होती है, इसलिए लगान प्रकृति की दया का परिणाम नहीं होकर के उसकी कृपणता का फल है। तो ये रिकार्डो के मौलिक विचार थे जो उसने स्वयं ने दिए। फिर रिकार्डो ने जो लगान की परिभाषा दी है वो इस प्रकार से है कि लगान भूमि की उपज का वह भाग है जो भूस्वामी को भूमि की मौलिक एवं अविनाशी शक्तियों के प्रयोग के बदले में दिया जाता है। रिकार्डो लगान के संबंध में एडम स्मिथ से प्रभावित हुआ था। यही कारण है कि उसने अपनी परिभाषा में मौलिक तथा अविनाशी शब्दों का प्रयोग किया है। रिकार्डो ने एक अन्य जगह पर लगान की परिभाषा देते हुए यह भी लिखा है कि विभिन्न भूमियों पर समान मात्रा में श्रम व पूंजी लगाने से उपज में जो अंतर पड़ता है वही लगान है। तो इन दोनों परिभाषाओं में जो है वो अंतर पड़ता है थोड़ा सा। पहला तो ये कि पहली जो परिभाषा है ये, इसमें रिकार्डो स्मिथ के विचारों से प्रभावित हुआ है, है ना। स्मिथ ने लगान को भुगतान माना था, परंतु रिकार्डो ने लगान को भुगतान मानने के साथ साथ इसे आधिक्य या अतिरेक भी माना है। अब दूसरी परिभाषा जिसमें वो कहता है कि विभिन्न भूमियों पर समान मात्रा में श्रम एवं पूंजी लगाने से उपज में जो अंतर पड़ता है वो लगान है।
उसमें रिकार्डो ने लगान को केवल एक आधिक्य कहा है, जो कि उचित प्रतीत होता है। रिकार्डो की जो दूसरी परिभाषा है वो प्रकृतिवादियों से मेल खाती है, परंतु रिकार्डो ने स्वयं अपनी पहली परिभाषा को ही अधिक महत्व दिया था। अब रिकार्डो के अनुसार लगान किस प्रकार से जो है ज्ञात किया जा सकता है, उससे पूर्व हम लेंगे कि इस सिद्धांत की क्या-क्या मान्यताएं हैं। जो रिकार्डो ने कहा है उसकी क्या-क्या मान्यताएं हैं। रिकार्डो के अनुसार इसकी पहली मान्यता है कि भूमि सीमित मात्रा में है, भूमि हमारे पास असीमित मात्रा में नहीं है। सभी जो भूमि है या भूमि के टुकड़े हैं वो एक समान उपजाऊ नहीं है, कोई भूमि ज़्यादा उपजाऊ है तो कोई कम भूमि, कम उपजाऊ भूमि है। फिर वो उसका कहना है कि कृषि या खेती पर जो है वो उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है, यानी जैसे जैसे हम एक साधन को स्थिर रख करके दूसरे साधन की मात्रा में वृद्धि करते हैं तो अंत में कुल उत्पत्ति घटती हुई प्राप्त होती है। फिर उसने माना कि सबसे पहले सबसे अधिक उपजाऊ भूमि पर खेती की जाती है, उसके बाद कम उपजाऊ भूमियों पर खेती का काम किया जाता है। फिर उसने मान्यता ली कि सीमांत भूमि जो होती है वो लगान रहित भूमि होती है, उस पर किसी प्रकार का लगान प्राप्त नहीं होता है। नेक्स्ट फिर उसने कहा कि उत्पादन लागत ही जो है अनाज का मूल्य निर्धारित करती है, यानी जो सीमांत भूमि पर जो उत्पादन की लागत आती है उससे मूल्यों का निर्धारण होता है। फिर उसने लगान माना कि लगान की जो स्थिति है वो पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में ही उत्पन्न होती है। अगर पूर्ण प्रतियोगिता नहीं है तो ऐसी स्थिति में लगान पैदा नहीं होगा। अब हम चलते हैं कि रिकार्डो के अनुसार है ना, लगान का जो सिद्धांत है वो गहन और विस्तृत दोनों प्रकार की खेतियों पर लागू हो सकता है, है ना। रिकार्डो ने एक उदाहरण देकर के स्पष्ट किया था कि जब बाहर के प्रवासी जनसंख्या जब किसी नए स्थान से अपना प्रवास करती है तब वह वह सबसे अच्छी भूमि पर खेती करती है। प्रारंभ में भूमि पर्याप्त मात्रा में होती है जिसकी पैदावार से सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। ऐसी दशा में अत्यधिक उपजाऊ भूमि की सीमांत भूमि ही कहलाती है। जो सबसे पहले जिस पर खेती की जाएगी वो सबसे ज़्यादा उपजाऊ भूमि होगी, लेकिन वही सीमांत भूमि कहलाएगी और उस पर किसी प्रकार का कोई लगान पैदा नहीं होगा। जैसे जैसे बाहर से आने वाली जनसंख्या का भार कृषि पर पड़ता है वैसे वैसे उपजाऊ भूमि कम रह जाती है और अनाज की मांग बढ़ने के कारण लोग कम उपजाऊ भूमि पर खेती करने लगते हैं। कृषि कला की इस स्थिति में ही लगान का प्रादुर्भाव होता है। जब हम कम उपजाऊ भूमि पर खेती करना शुरू करते हैं तो जो अधिक उपजाऊ खेती है उस पर लगान पैदा होना शुरू हो जाता है। तो जैसे जैसे घटिया भूमि या कम उपजाऊ भूमि पर खेती की जाती है वैसे वैसे उसकी उत्पादन लागत उपजाऊ भूमि की उत्पादन लागत की तुलना में ज़्यादा आने लगती है। उपजाऊ भूमि पर कम लागत पर भी अधिक अनाज पैदा होता है, जबकि जो कम उपजाऊ भूमि है उस पर अधिक खर्चा करने पर भी कम अनाज पैदा होता है। तो उत्पादन लागत के बढ़ने से अनाज का मूल्य भी बढ़ जाता है। इस प्रकार जैसे जैसे अनाज की मांग बढ़ती है वैसे वैसे घटिया या कम उपजाऊ भूमि पर खेती की जाने लगती है, जिसके कारण अनाज के मूल्यों में वृद्धि होती है। तो रिकार्डो ने मूल्य और लगान के संबंध में इस बात को स्पष्ट किया है कि जैसे जैसे अनाज का मूल्य बढ़ता है वैसे वैसे लगान में वृद्धि होगी। तो ये कहना गलत है कि भूमि का लगान ऊंचा है इसलिए अनाज का मूल्य ऊंचा है, क्योंकि रिकार्डो ये मानता है कि मूल्य ऊंचा है, है ना, इसलिए जो है लगान ऊंचा आ रहा है, है ना। अनाज के मूल्य में वृद्धि हो जाने से ही भूमि का लगान बढ़ता है। इस पर हम अलग-अलग दो उदाहरण ले सकते हैं, विस्तृत खेती का और गहन खेती का। सबसे हम पहले लेते हैं विस्तृत खेती का। तो ये जो टेबल है इसमें देखिए ये श्रेणी है, अलग-अलग भूमि है, ए श्रेणी की भूमि, बी श्रेणी की भूमि और सी श्रेणी की भूमि। ए श्रेणी की भूमि है वो सबसे उपजाऊ भूमि है, बी श्रेणी की भूमि उससे कम उपजाऊ है और सी श्रेणी की भूमि उससे भी कम उपजाऊ है। प्रारंभ में जब जनसंख्या प्रवास करती है तो वो ए श्रेणी की भूमि पर खेती करती है, उससे अनाज का जो कुल उत्पादन है सौ क्विंटल होता है और कुल लागत सौ रुपये आती है और इस पर किसी प्रकार का लगान पैदा नहीं होता है। लेकिन जैसे ही जनसंख्या का भार बढ़ता है और बी श्रेणी की भूमि पर खेती की जाती है तो कुल अनाज का उत्पादन तो होता है अस्सी क्विंटल और कुल लागत आती है सौ क्विंटल पहले के बराबर, यानी अगर सौ रुपये खर्च किए जाएं तो ऐसी स्थिति में अस्सी क्विंटल अनाज ही पैदा होगा। तो इस प्रकार से, और बाजार का जो प्रति क्विंटल मूल्य है वो पच्चीस रुपये तय होता है। तो सी भूमि पर जब और उससे कम उपजाऊ भूमि पर खेती की जाती है तो उतनी ही लागत लगाने से साठ क्विंटल अनाज ही उत्पन्न होता है। तो भौतिक रूप में हम देखें तो जो अंतिम सी भूमि है वो सीमांत भूमि कहलाएगी और सीमांत भूमि पर किसी प्रकार का लगान पैदा नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में भौतिक रूप से ए भूमि पर लगान सौ माइनस साठ बराबर चालीस क्विंटल होगा, बी भूमि पर अस्सी माइनस साठ बराबर बीस क्विंटल होगा और सी भूमि पर साठ माइनस साठ बराबर जीरो क्विंटल लगान उत्पन्न होगा। तो इस प्रकार से जो सी भूमि है वो लगान रहित भूमि होगी या इसको सीमांत भूमि भी कहा जाता है। कई बार दो नंबर का सवाल पूछा जाता है कि सीमांत भूमि रिकार्डो के अनुसार किसे कहा गया है, तो जिस भूमि पर किसी प्रकार का लगान उत्पन्न नहीं होता हो वो सीमांत भूमि होगी और उससे ऊपर वाली जो भूमि है वो अधिसीमांत भूमि कहलाती है। इसको हम मुद्रा के रूप में माने, मान लीजिए पच्चीस रुपये क्विंटल बाजार का मूल्य है तो ए जो भूमि है उस पर सौ इंटू पच्चीस माइनस साठ इंटू पच्चीस, तो सौ इंटू पच्चीस दो हज़ार पाँच सौ और साठ इंटू पच्चीस पंद्रह सौ, तो दो हज़ार पाँच सौ माइनस पंद्रह सौ बराबर एक हज़ार रुपये लगान मुद्रा के रूप में उत्पन्न होता है। इसी प्रकार से बी भूमि पर पाँच सौ रुपये और सी भूमि पर शून्य, साठ इंटू पच्चीस माइनस साठ इंटू पच्चीस is equal to zero, तो लगान रहित भूमि होगी। इसको अगर हम एक रेखा चित्र के रूप में देखें तो ये जो रेखा चित्र आपके सामने है, इससे जो है बार टेबल है, इससे हमें पता चल जाएगा। ए भूमि पर लगान पैदा हो रहा है सौ माइनस साठ बराबर चालीस क्विंटल, जो कि लाइनों द्वारा दिखाया गया है। इसी प्रकार से बी भूमि पर जो है बीस क्विंटल लगान पैदा हो रहा है और सी भूमि पर कोई लगान उत्पन्न नहीं हो रहा है क्योंकि ये सीमांत भूमि है। इसी को अगर हम गहन खेती में लें तो ऐसी स्थिति में भी कर सकते हैं हम। ये जो टेबल आपके सामने है, इसमें हम भूमि का एक ही टुकड़ा लेते हैं और उस पर श्रम और पूंजी की मात्राओं को बढ़ाए जाते हैं। तो जब हम पहली मात्रा लगाते हैं श्रम और पूंजी की, तो अनाज का उत्पादन साठ क्विंटल होता है और कुल लागत सौ रुपये आती है। बाजार मूल्य वही पच्चीस है। जब हम श्रम और पूंजी की दूसरी मात्रा लगाते हैं और श्रम और पूंजी की मात्रा को बढ़ाते हैं तो ऐसी स्थिति में अनाज का उत्पादन जो है चालीस क्विंटल हो जाता है और कुल लागत वही सौ रुपये आती है। फिर और हम श्रम और पूंजी की मात्रा में वृद्धि करते हैं, तृतीय मात्रा लेते हैं, तो ऐसी स्थिति में अनाज का उत्पादन तो बीस क्विंटल ही होता है, लेकिन कुल लागत सौ रुपये के बराबर आती है। तो इस प्रकार से जैसे जैसे हम उत्पत्ति ह्रास नियम के लागू होने के कारण भूमि के एक निश्चित टुकड़े पर श्रम और पूंजी की मात्राएँ बढ़ाए बढ़ाते जाते हैं, तो उन बढ़ाई हुई मात्राओं से जो अनाज उत्पादन होता है वो पहले की तुलना में कम होता है। इसका बाजार मूल्य भी हमने पच्चीस ही रखा है। तो इस प्रकार से जो भौतिक लगान है वो प्रथम मात्रा लगाए जाने पर साठ माइनस बीस, तीसरी मात्रा को इसमें से घटाएंगे तो चालीस क्विंटल के बराबर पैदा होता है। द्वितीय मात्रा लगाने पर श्रम और पूंजी की लगाते हैं तो बीस क्विंटल के बराबर लगान पैदा होता है और तृतीय मात्रा लगाने पर शून्य लगान उत्पन्न होता है। तो ये लगान रहित मात्रा कहलाएगी श्रम और पूंजी की, यानी सीमांत भूमि नहीं सीमांत मात्राएं श्रम और पूंजी की कहलाएगी। इसी प्रकार से मुद्रा के रूप में एक हजार पाँच सौ और जीरो हमें उत्पन्न होती है। तो इस गहन खेती को भी हम इस रेखा चित्र के द्वारा देख सकते हैं। पहली मात्रा जब हम लगाते हैं तो ऐसी स्थिति में साठ क्विंटल अनाज उत्पन्न होता है, जो ओ वाई अक्ष पर दिखाया गया है और ओ एक्स अक्ष पर श्रम और पूंजी की मात्राओं को दिखाया गया है। दूसरी बार जब हम और श्रम और पूंजी की मात्राओं को बढ़ाते हैं तो ऐसी स्थिति में चालीस क्विंटल पैदा होता है और तीसरी स्थिति में बीस क्विंटल। तो पहली स्थिति में साठ माइनस बीस बराबर चालीस क्विंटल के बराबर जो है लगान पैदा होगा, द्वितीय स्थिति में बीस क्विंटल के बराबर और तीसरी स्थिति में कोई लगान पैदा नहीं होगा। तो इस प्रकार से रिकार्डो का जो लगान सिद्धांत है वो गहन खेती और विस्तृत खेती दोनों में ही इसकी व्याख्या की जा सकती है। इतनी रिकार्डो के सिद्धांत का इतना अच्छी तरह से स्पष्टीकरण दिए जाने के बावजूद भी इसका ये जो सिद्धांत है वो आलोचना से परे नहीं रहा है। अर्थशास्त्रियों ने इस सिद्धांत की आलोचना की है। इसमें जो सबसे पहली आलोचना की गई है वो भूमि की स्थिति को लेकर के की गई है, है ना।
अर्थशास्त्री इसकी आलोचना इस प्रकार से करते हैं कि रिकार्डो ने लगान के निर्धारण में भूमि की स्थिति की उपेक्षा कर दी थी, जबकि लगान के निर्धारण में भूमि की उर्वरा शक्ति तथा उसकी स्थिति दोनों का महत्व होता है। स्थिति से हमारा यहाँ तात्पर्य है कि यातायात के साधनों व बाजार से भूमि की दूरी कितनी है। अगर कोई कम है तो ऐसी स्थिति में ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस कम आएँगे तो उसमें लगान पैदा हो सकता है। एक कम उपजाऊ भूमि का टुकड़ा जो बाजार के निकट है उस भूमि से कहीं अधिक लगान दे सकता है जो उपजाऊ तो है लेकिन बाजार से काफ़ी दूर है, है ना। उपजाऊ भूमि जो दूरी पर है उसकी उपज को बाजार तक लाने में जो परिवहन खर्च होता है वो अधिक होता है। तो इस प्रकार से जो है कम उपजाऊ भूमि पर आधिक्य प्राप्त हो जाता है और जो अधिक उपजाऊ भूमि है उस पर आधिक्य प्राप्त नहीं होगा। तो इस प्रकार से जो है जो है बचत कम उपजाऊ भूमि पर अधिक हो जाती है और अधिक उपजाऊ भूमि पर कम हो जाती है। तो दूर स्थित उपजाऊ भूमि की अपेक्षा बाजार के निकट स्थित कम उपजाऊ भूमि से भी लगान प्राप्त हो सकता है। तो आलोचकों का ये कहना है कि लगान का निर्धारण केवल भूमि के उपजाऊपन से नहीं होता है, बल्कि उसका निर्धारण उसकी स्थिति से भी होना चाहिए। दूसरी आलोचना की जाती है कि जो रिकार्डो ने खेती का जो क्रम लिया था या जो खेती का ऐतिहासिक क्रम लिया था वो गलत था, वो सही नहीं था, क्योंकि रिकार्डो के अनुसार बाहर से आने वाले व्यक्ति सबसे पहले सबसे अधिक उपजाऊ भूमि पर खेती करते हैं। जैसे जैसे खाद्यान्न की मांग बढ़ती है या बाहर से आने वालों की जनसंख्या का भार भूमि पर बढ़ता है, वैसे वैसे कम उपजाऊ भूमि पर खेती होने लगती है और अंत में लगान का उदय होने लगता है। अब आलोचक ऐसा मानते हैं कि रिकार्डो का ये जो ऐतिहासिक क्रम है ये अव्यवहारिक है। बाहर से आने वाले व्यक्ति सर्वप्रथम उपजाऊ भूमि पर खेती नहीं करते हैं, वे उस स्थान पर बसते हैं जहां भूमि जंगलों से रहित होती है, या वे ऐसी भूमि पर खेती करते हैं जिसमें उन्हें अधिक मेहनत नहीं करनी पड़े। प्राय उपजाऊ भूमि जो जंगलों से भरी रहती है, जब व्यक्ति जंगल रहित साफ भूमि पर कब्जा कर लेता है तब वह इधर उधर उपजाऊ भूमि की खोज में भटकता है। तो बाहर से आने वाला व्यक्ति सबसे पहले उपजाऊ भूमि पर खेती न करके कम उपजाऊ भूमि पर या घटिया भूमि पर खेती करता है और बाद में उसे उपजाऊ भूमि की जानकारी होती है और वह उस पर खेती करने लगता है। लेकिन इस आलोचना से भी इस बात पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है कि अधिक उपजाऊ भूमि पर लगान पैदा होगा, क्योंकि अगर बाद में भी अगर हम अधिक उपजाऊ भूमि पर खेती करेंगे और उससे आधिक्य प्राप्त होगा तो उस पर लगान हो जाएगा, और जिस पर पहले खेती की गई है वो कम उपजाऊ है, वो लगान रहित या सीमांत भूमि हो जाएगी। तीसरी जो आलोचना की गई है वो स्वतंत्र प्रतियोगिता की धारणा को लेकर के की गई है, है ना। रिकार्डो ने अपने सिद्धांत में स्वतंत्र प्रतियोगिता की मान्यता को स्वीकार किया था और उसने भूस्वामियों और कृषकों के बीच पूर्ण प्रतियोगिता को माना था कि भूस्वामी और किसान आपस में प्रतियोगिता करते हैं और मूल्य का निर्धारण होता है। इसके अतिरिक्त रिकार्डो की ये मान्यता भी सही नहीं है कि विभिन्न प्रकार की भूमियों से प्राप्त होने वाली उपज की किस्में समान होती है, है ना। इस आलोचना के विरोध में ये कहा जा सकता है कि लगान सिद्धांत जैसे जटिल एवं अमूर्त विचार के लिए ऐसी ही मान्यता की आवश्यकता थी। अनाज की किस्म की समानता एक वास्तविक मान्यता है, क्योंकि एक प्रतिस्पर्धा बाजार में सभी प्रकार के अनाज की किस्म और कीमत एक ही होती है। हम गाँव में देखते हैं बाजरा अगर पूरे गाँव में हुआ है तो एक ही भाव में बिकता है, बारह रुपये किलो है तो पूरा ही बारह रुपये किलो बिकता है, उसमें किस्म नहीं देखी जाती कि इसका बाजरा अच्छा है और इसका ऐसा है, चाहे वो किसी भी प्रकार की भूमि पर पैदा किया गया हो। नेक्स्ट फिर रिकार्डो ने ये माना था कि लगान मौलिक एवं अनिवासी शक्तियों का प्रतिफल है, अविनाशी शक्तियों का प्रतिफल है। उसने अपनी परिभाषा में भी इस शब्द का उपयोग किया है, है ना। लेकिन आलोचकों ने इसकी आलोचना करते हुए कहा है कि लगान भूमि की मौलिक एवं अनिवासी अविनाशी शक्तियों का प्रतिफल नहीं है, बल्कि वह भूमि में लगाए गए पूर्व श्रम का प्रतिफल है। जैसे कि एक जंगल को साफ करना, भूमि की चकबंदी करना या मेड़ बनाना, सिंचाई के साधनों को जुटाना आदि। जहाँ तक भूमि की उर्वरा शक्ति की अनस्वरता का प्रश्न है, ये पूर्णतया ही निराधार है। यदि काश्तकार या भूस्वामी या किसान भूमि को प्रकृति की देखरेख में छोड़ दे तो उसकी उर्वरा शक्ति जो है वो कुछ समय में ही समाप्त हो जाएगी। इसीलिए काश्तकार और भूस्वामी भूमि की बार-बार देखभाल करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप उसकी जो उर्वरा शक्ति है या जो उपज की शक्ति है उसका ह्रास होने से उसे बचाया जा सके। तो लगान केवल भूमि की अविनाशी एवं मौलिक शक्तियों का परिणाम नहीं है, उसमें किसान द्वारा की गई मेहनत का भी परिणाम है। नेक्स्ट फिर रिकार्डो ने माना था कि लगानहीन भूमि की मान्यता ली थी कि जो अंतिम भूमि जिस पर खेती की जाएगी वो लगानहीन होगी। उसको भी इसको लेकर के भी आलोचना की गई है कि सीमांत भूमि को लगान रहित भूमि रिकार्डो ने माना है, जबकि वर्तमान समय में कोई भी भूमि ऐसी नहीं है जिससे लगान उत्पन्न नहीं होता हो। तो लगान रहित जो भूमि की कल्पना की गई थी वो निराधार थी। नेक्स्ट फिर लगान का जो दृष्टिकोण है वो रिकार्डो का संकुचित माना है आलोचकों ने। उनके अनुसार रिकार्डो केवल भूमि तक ही सीमित होकर रह गया था, है ना, जबकि श्रीमती जॉन रॉबिन्सन और जी डेमरिस्ट आदि अन्य अर्थशास्त्री ऐसा मानते हैं और रिकार्डो के इस मत का खंडन खंडन करते हैं कि लगान केवल भूमि से ही उत्पन्न होता है। उनका ऐसा मानना है कि उत्पादन के अन्य साधनों से भी लगान पैदा हो सकता है, है ना। आजकल जो है लगान को कुछ अनुकूल परिस्थितियों का परिणाम माना जाता है और उपभोक्ता को लगान की भी चर्चा करना असाधारण बात मानी जाती है। तो इस प्रकार से उसका दृष्टिकोण केवल खेती तक सीमित था, इसलिए संकुचित दृष्टिकोण माना जाता है। फिर एक कीमत भी लगान से प्रभावित होती है। रिकार्डो ने यह सिद्ध करने का प्रयास किया था कि लगान का प्रभाव कीमत पर नहीं पड़ता है, बल्कि कीमत लगान को प्रभावित करती है। तो आलोचकों का ऐसा मानना है कि रिकार्डो की ये धारणा जो थी वो गलत थी, क्योंकि आजकल ये माना जाने लगा है कि लगान एवं कीमत दोनों एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। अगर लगान ज़्यादा है तो भी कीमत ज़्यादा हो जाती है, अगर कीमत ज़्यादा है तो भी लगान बढ़ जाएगा।
तो इस प्रकार से रिकार्डो के लगान सिद्धांत की अनेक आलोचनाएँ की गई है। इस पर भी जो है, जो रिकार्डो का जो सिद्धांत है उसका महत्व आज भी उतना ही है जो इतना कि उस समय था जब रिकार्डो ने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। रिकार्डो के आधारभूत सिद्धांतों में आज भी कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, नहीं किया जा सका है, क्योंकि रिकार्डो ने जिस प्रकार का सिद्धांत दिया था आज भी वैसा ही ये सिद्धांत है। जैसा कि प्रकृतिवादी एडम स्मिथ आदि का विचार था कि लगान प्रकृति की उदारती का परिणाम, उदारता का परिणाम है, परंतु रिकार्डो ने इसे प्रकृति की कृपणता का फल माना था। स्मिथ चूंकि प्रकृतिवादी थे और प्रकृति मनुष्य के श्रम के साथ सहयोग करती है, जिसके कारण लगान पैदा होता है। तो रिकार्डो ने ऐसा माना कि प्रकृति उदार होती है, उपजाऊ भूमि पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होती तो लगान उपलब्ध ही नहीं होता। ये तभी उत्पन्न होता है जबकि उपजाऊ भूमि की कमी होती है। तो इस प्रकार से रिकार्डो के लगान सिद्धांत ने प्रकृतिवादियों तथा स्मिथ के प्रकृतिवाद पर अंतिम चोट की थी। रिकार्डो का लगान सिद्धांत ये भी स्पष्ट करता है कि समाज के विभिन्न वर्गों और भूस्वामियों के मध्य हितों का संघर्ष रहता है। समस्त खेती संबंधी सुधार जो समाज को लाभ पहुंचाते हैं वो भू भूमिपतियों को पसंद नहीं होते हैं, क्योंकि ये लगान को कम कर देते हैं। रिकार्डो के लगान सिद्धांत से ये भी आभास होने लगा था कि लगान एक प्रकार की अनार्जित आय है। इसी आधार पर भूस्वामियों पर आरोप लगाए जाने लगे थे कि लगान प्राप्त करने के लिए उन्हें किसी प्रकार का श्रम नहीं करना पड़ता है। धीरे धीरे ये विचार जोर पकड़ने लगा और लगान राष्ट्रीय उत्पादन का वह भाग है जो भूस्वामियों को उनकी संपत्ति के अधिकारी होने के कारण मिलता है। यही नहीं, लगान में वृद्धि होने से लाभ घटता है। तो रिकार्डो के लगान सिद्धांत से प्रभावित होकर के ही बाद के अर्थशास्त्रियों ने व्यक्तिगत संपत्ति के विरोध में इसे एक तीर के रूप में प्रयोग किया था। माल्थस और उसके अनुयायियों ने इस तर्क का खुल करके प्रयोग किया था। मिल ने प्रगतिशील करारोपण के द्वारा लगान को समाप्त करने का सुझाव दिया था। इसी आधार पर बाद में विचारकों ने भूमि के राष्ट्रीयकरण का भी समर्थन किया है। तो रिकार्डो का इतनी आलोचनाओं के बावजूद भी उसके सिद्धांत के आधार पर अनेक नए परिवर्तन किए गए हैं। रिकार्डो के समय में भूस्वामियों और उद्योगपतियों के बीच में संघर्ष जन्म ले चुका था। उस समय यह अनुभव किया जा रहा था कि लगान बढ़ जाने से लाभ में कमी होती है। उस समय उद्योगपतियों को अपने श्रमिकों के लिए सस्ते गल्ले की आवश्यकता थी ताकि मजदूरों की मजदूरी निम्न बनी रहे और उनके लाभ ऊंचे रहे। उस समय नेपोलियन के साथ युद्ध के कारण ब्रिटेन में अनाज के मूल्यों में भी अभूतपूर्व वृद्धि हो गई थी। यही नहीं, इंग्लैंड में जनसंख्या वृद्धि के कारण भूमि पर जनसंख्या का भार बढ़ता जा रहा था और भूमि की दुर्लभता के कारण भूमि के लगान में वृद्धि हो रही थी। तो आज हमने पढ़ा है कि रिकार्डो का लगान सिद्धांत।